परोपकारह परेशाम उपकारह परोपकारह इती अविधियते समाजे मानव परस्परस्य हित साधनार्थम यत किन्चित वितरती मनसा वाचा कर्मन वा प्रार्थम संपादियती परेशाम हितम वा अनुतिष्टती तत सर्वं परोपकारह गनेते संस्कृत साध्ते अनेकह सुक्तयह वर्तंते एता संचारह सिक्षा परदास्चे विध्यंते एता सु एका इद्रिशी अस्ती पिबंति नद्यह स्वयमेव नाभ्यह स्वयम नेखादंति फलानि व्रक्षाह नादंति सस्यम खलुवारि वाह परोपकारह सताम विभूतयह अस्मिन संसारे परोपकारस्य अनुपमा महिमा अस्ती अनेन गुणेन नरस्य प्रतिष्टा वर्तते से नरह आत्म संतोसम लबते वस्तुत सरीरस्य सोबा चंदन लेपनेन न अपीतु परोपकारेण भवती अत एव उच्चेते केनापि कमिना यत स्रोत्रम सुर्तनेव न कुंडलेन दानेन पानीर न तु कंकनेन विभातिका यह खलु सज्जना नाम परोपकाराई न तु चंदनेन वयम सर्वत्र पस्याम यत प्रकरतिही अपी अस्ये प्रोपकारस्ये एवं सिक्षाम प्रददाती। फल भारेन समन्विताह व्रक्षाह स्वार्थाईन फलंती अपी तु तेसाम फलानी अन्यसाम क्रते एव जायंती। भगवती भागिरती अपी स्वेकियेन स्वार्थेन एवन प्रवहती किन्तु सातु केवलं जनानाम उपकारार्थं एवं जलानी धारियती। यदि गंगा नस्याद तरही अन्ना अभावात प्राणी नहां सुदा पिलडनेन मृताश्य। गावह अपी स्वे मधुरं स्वादिष्टं अम्रित कल्पं चे दुग्दं परेशाम लाभार्थं एव ददती। नेतु स्वेपानार्थं एवं एव नरस्य इदम सरीरं अफी परोपकाराय एव वर्त दे। परोपकाराय फलंति व्रक्षाह परोपकाराय वहंति नद्यह परोपकाराय दुहंति गावह परोपकार्थ मिदम सरीरं। सज्जना वसुदेव कुटुम्बकं इती मन्यते अत एव ते सर्वान जीवान समांद्रिष्ट्या पस्यंती ते मनसा वाचा करमना दर्द्रानानां दुखितानां चे दुखापहरनां संपाधियंती कोपी कविही कथियती यत रविही चंद्रह मेगह व्रक्षा सज्जनास्च केवलं प्रोपकाराय एव वी निर्मिता रविश चंद्रोगना व्रक्षा नदीगावस्च सज्जनाह एते प्रोपकाराय युगे देवे नवी निर्मिताह समाजे राष्ट्रे च प्रोपकारस्च भावणा अतिव्प्योगी अस्ति अस्चे गुणश्य ग्रणे न एवनरे समाज सेवायाह भावणा देश प्रेम भावाव्णा देश भक्ती भावणा दीनोद्रन भावणा पर दुख कातर्ता सानु भूती गुणश्य च सत्ता भवती परोपकारं कृत्वा रिधियं पवित्रं सत्व भाव समन्वितं सरलं विनियोपेतं सरसं सदयं च जायते अस्य भावनेया परिपून जनह दीनेभ्यु दानं ददती नर्धनेभ्या धनं वस्त्रही नेभ्य वस्त्रं पिपासी तेभ्यु जलं भुबुक्षि तेभ्यु अन्नम ऐसिक्षि तेभ्यस्च सिक्षाम ते स्वियं दुखं नगणियती परम परोपकारेण एव प्रसंना भवंती एताद्रशा जनह परार्थे स्वय सर्वस्वम अर्थियंती आत्मार्थम तु लोके प्रतेको नरो जीवती किन्तु तसेव जीवनम सलाग्यम ये परार्थम जीवती उक्तम चै आत्मार्थम जीव लोके अस्मिन कोह न जीवती मानवह परम परोपकारायो जीवती से जीवती अस्माकम पुराणे सुपरोपकारस्य अनेकानी उधारनानी संती महराज सिविह कपोतस्य जरक्सार्थम एवस्व देयस्य मान्सम उतक्रत्य सेनाय प्रादात् दया वीरेन परमकारुनिकेन मात्मना जीमुत वह नेन गरुडात नागानाम प्राण रक्सार्थम स्वय बहु मुल्यम अपी जीवितं परी ट्यक्तम परवपकार भावनय एव महर्शि धदीचिही देवानाम हिताष्व यानी अस्थी निददव राजर्षेन असोकेन संसार्य अस्मिन अहिंसया प्रचार्रार्थम स्वय विस्तरितम अपी राज्यम परी ट्यज्य बेक्सुपदम ग्रेतम मात्मनाईसा मसिहेन अस्मिन लोके शक्ति इस्थापनार्थम एव स्वय प्राणाप्री ट्यक्ताहा प्रवपकारस्य फलम सत्यज्या दपी अधिक्तरम मन्यन्ते सुवासित ग्रंथेशु प्राप्यतेयत प्रोपकारह करतव्य प्राणाई रपी धनाई रपी प्रोपकारजं पुन्यम नैस्यात क्रतूशताई रपी वर्तमाने काल्यापी भारत वर्षे प्रोपकारश्य सूपर्थितानी निदर्शनानी प्राप्न वन्ती विडला भ्रात्रह माहमना माल्विह गांधी महाभागाह प्रबर्तयह प्रोपकारिन एव वर्तंते अनेन एव जगताह अभ्यूदयो भवते शांती सुकम चे ग्वत है वेद व्यासस्य विशय महाभारते कथेते यत अश्टा दस पुराणे शू व्यासस्य वचंद्वयं प्रोपकार है पुन्याई पापाई परपीड़नम।